इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
VLCC Ayurveda skin brightening Haldi और चंदन फेस वॉश एक साबुन मुक्त फॉर्मुलेशन है जो त्वचा की चमक बनाए रखने और दाग धब्बों को कम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये हल्दी और चंदन जैसी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से समृद्ध है और फेस वॉश अद्वितीय लाभ प्रदान करता है। हल्दी, जो अपनी त्वचा की चमक, उपचार और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के लिए जानी जाती है, दाग धब्बों को कम करने और त्वचा को फिर से जीवंत करने में मदद करती है। चंदन में सैंटालोल होता है, जो प्रभावी रूप से त्वचा की सूजन को कम करता है और त्वचा के प्राकृतिक स्वरूप को बहाल करता है। कैमोमाइल तेल, यस्ती मधु अर्क और हरिद्रा अर्क का समावेश काले धब्बों को कम करने और एक समान त्वचा टोन प्राप्त करने में सहायता करता है, जिसके परिणामस्वरूप चमकदार चमक आती है। ये फॉर्मुलेशन पैराबेन और सिंथेटिक कलरेंट मुक्त है, जो त्वचा की देखभाल के लिए एक प्राकृतिक और सौम्य दृष्टिकोण प्रदान करता है। त्वचा को यूवी विकिरण के कठोर प्रभावों से बचाएं और इसकी प्राकृतिक चमक बहाल करें। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, चमकती त्वचा। हल्दी और चंदन के गुणों से भरपूर फेस वॉश चमकदार और चमकती त्वचा पाने में मदद करता है। दो, प्रभावी सफाई। पूरी तरह से सफाई प्रदान करता है, त्वचा पर कठोर हुए बिना प्रदूषकों और अशुद्धियों को समाप्त करता है। तीन, साबुन मुक्त और पैराबेन मुक्त। फॉर्मुलेशन साबुन मुक्त और पैराबेन रहित है, जो त्वचा की देखभाल के लिए एक सौम्य और प्राकृतिक दृष्टिकोण सुनिश्चित करता है। ये सिंथेटिक रंगों से भी मुक्त है। चार, त्वचा का रंग एक समान। हल्दी का समावेश त्वचा के रंग को एक समान बनाए रखने में मदद करता है, जबकि इसके एंटीऑक्सीडेंट गुण दाग धब्बों को कम करने और त्वचा को फिर से जीवंत बनाने में मदद करते हैं। पाँच, चंदन यानी कि चंदन के फायदे। चंदन में सैंटालोल होता है, जो त्वचा की सूजन को कम करने और त्वचा की प्राकृतिक उपस्थिति को बहाल करने के लिए जाना जाता है। अतिरिक्त त्वचा देखभाल लाभों के लिए फॉर्मुलेशन में यस्तिमधु अर्क, कैमोमाइल तेल और हरिद्रा अर्क भी शामिल हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।